आपके हम बिछड़े तो शायद कभी खौबों में मिले जिस तरह सूखे हुए फूल किताबों में मिले अहमद फराज का ये शेर याद आता है जब हमें सचाई से रूबरू होते हैं कि मुंबई की सड़कों पर अब नज़र नहीं आएगी काली पीली टक्सी पहले डबल देकर बस बंद हुई और अब काली पीली टक्सी काली पीली टक्सी मुंबई कर के लिए सिर्फ टक्सी नहीं है एक एमोशन है नज़ाने कितनी कहानिया जुड़ी होंगी लोगों की और शायद घरों में लोगा चाई की चुसकी लेते हुए उस कहानी का जिक्र भ मुंबई कर के लिए तो ये दिन कुछ ऐसा है कि जिसकी आपों में कटी थी सदियां उसने सदियों की चुदाई दी है कहते हैं वक्त बदलने के साथ ही तकनीक में भी काफी बदलावा गया है हर शहर में अब कैब का प्रचलन चादा हो क्या है कहीं भी जाना हो तो ऑनलाइन कैब मौजूद है बस थोड़ी सी फॉर्मालिटी और सुख़द यात्रा का लोग अनंद ले रहे हैं पिछले कई दशकों से एक दो नहीं करीब छे दशकों से देश की आर्थिक राजधानी मौबई की सडकों पर काली पीली टैक्सी को आपने सर पर तोड़ते देखा है मौबई में रहने वालों के लिए तो ये काली पीली प्रीमियर पदमी टैक्सी की तस्वीर जहन में वसी है इस टैक्सी सेवा को काली पीली टैक्सी सेवा के तोर पर जाना जाता था और मौबई वासियों का इस टैक्सी सेवा से गहरा जड़ा रहा है अब उन लोगों के लिए एक दुखत खबर वो ये है कि सुमवार यानि 30 अक्टूबर से अब इस काली पीरी टैक्सी की आत्रा समाप्त होने जा ली है इसकी वज़े है कि अब शहर में नए मॉडल और एप अधारित कैप सेवाय उपलब्ध हैं और इसे लेकर काली पीरी टैक्सी को अब मुंबई की सड़कों से हटा दिया जाएगा बता दे कि मुंबई में हालमें सार्विचनिक ट्रांस्पोर्टर बेस्टी की प्रसेद लाल डबल डेकर डीजल بसों को भी सड़कों से हटा दिया गया है और इसके बाद अब ये काली पीली टैक्सी भी सड़कों पर नज़र नहीं आएगी काली पीली टैक्सी को म्यूजियम में रखने की मांग परिवहन वेभाग के एक अधिकारी ने कहा कि प्रीमियम पदमिनी की आखरी टैक्सी को 29 नवंबर 2003 को तारदेवो आल्टियो में पंजिकरित किया गया था उन्होंने बताया कि शहर में कैब संचालन की समय सीमा 20 साल है ऐसे में अब सोमार से मुंबई में आधिकारिक तौर पर प्रीमियर पदमिनी यानि काली पीली टैक्सी सड़कों पर नहीं चलेगी वहीं मुंबई की आखरी पंजिकरित प्रीमियर पदमिनी टैक्सी MS-01-J-2556 की मालिक प्रभाद देवी ने कहा ये मुंबई की शान है और हमारी चान है आपको बता दें 1974 में पदमिनी की शुरुआत यात्रा हुई थी वहीं मुंबई के कुछ लोगों ने मांग की है कि कम से कम एक प्रीमियर पदमिनी को संगरहाले में संरक्षित किया जाना चाही बता दें कि कुछ साल पहले Mumbai Taxi Man Union ने सरकार से कम से कम एक काली पीले टैक्सी को संरक्षित करने के लिए याच्कादार की थी लेकिन कोई सफलता नहीं मिली Mumbai Taxi Man Union के महासच ए एले Quadros ने बताया कि टैक्सी के रूप प्रीमियर पद्मिनी ने अपनी यात्रा 1964 में वेट 1100 Delight मॉडल के साथ शुरू की थी ये टैक्सी अब यादों में रहेगी अभी के लिए बस इतना ही ऐसी हिदैश और दुनिया की तमाम ख़बरों के लिए ये बने रहे हैं हमारे साथ और देखते रहे हैं चीविड़ के लिए